The Invisible Man chapter one Hindi summary. फरवरी का बहुत ठंडा महीना था। आइपिंग गाँव में एक अजनबी आदमी आता है। उसने पूरी तरह से अपने आप को ढक रखा था। वह कोच एंड हॉर्सेस नाम के सराय में रुकता है। सर्दी के उस वक्त बहुत कम ही लोग आइपिंग में आते थे तो यह काफ़ी अजीब था। मिसेस हॉल उस सराय की मालकिन थी और कम आमदनी वाले उस समय उस अजनबी के आने से वह काफ़ी खुश थी। वह अजनबी को कमरा दिखाती हैं और आग जलाने के बाद वो उससे गीले कपड़े मांगती हैं तो वह उन्हें जाने को कहता है। मिसेस हॉल अजनबी को देखकर थोड़ा डर जाती हैं। वह अपने चेहरे की पट्टी और बाकी के अजीब तरह के ढके हुए चेहरे के कारण डरावना हो गया था। मिसेस हॉल सोचती हैं कि शायद उसका एक्सीडेंट हो गया होगा। खाना खाने के बाद अजनबी मिसेस हॉल से कहता है, मेरा सामान आने वाला है, कृपया ध्यान रखें। चैप्टर टू, हिंदी summary. अजनबी के कमरे की घड़ी खराब थी तो मिसेस हॉल ने मिस्टर टेडी हेनफ्री को बुलाया। मिसेस हॉल जब अजनबी के कमरे में बिना खटखटाए घुस जाती हैं तो उन्हें लगता है कि अजनबी का तो चेहरा ही नहीं है, पर वह सोचती हैं कि शायद कम रोशनी की वजह से उन्हें ऐसा भ्रम हो गया होगा। टेडी हेनफ्री जब अंदर गया तो अजनबी को देखकर थोड़ा डर गया था, पर वह अपना काम करने लगा। अजनबी बोलता है कि वह वैज्ञानिक है और उसका सामान आने वाला है, और यह कहकर वह कहता है कि उसे थोड़ी शांति चाहिए। मिसेस हॉल वहाँ से चली जाती हैं और मिस्टर टेडी हेनफ्री घड़ी बनाने लगते हैं, पर वह घड़ी बनाने में काफ़ी अधिक समय ले रहे थे। वह फालतू समय ख़राब कर रहे थे। वह उस अजनबी के बारे में पता लगाना चाहते थे। अंत में अजनबी को गुस्सा आ जाता है और वह उन्हें डांट कर भगाने की कोशिश करते हैं। वह कह, कहता है कि अपना काम करो और जल्दी से यहाँ से निकल जाओ। Mister Teddy Henfrey mister Hall के पास जाते हैं और कहते हैं कि शायद वह आदमी अपराधी है और छिपता फिर रहा है। मिस्टर हॉल मिसेस हॉल के पति हैं और वह तांगा चलाते हैं। मिस्टर हॉल घर पहुंचकर अजीबो-गरीब आदमी से बात करते हैं, पर मिसेस हॉल उन्हें ऐसा करने ही नहीं देती हैं। Please like and subscribe.